भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। नए साल का मौका है और ऐसे में कुछ बुरी खबरों को किनारे करके कुछ अच्छा सा माहौल बनाते हैं, यानी कि जिसमें मजाक मस्ती हो, कुछ ऐसा हो जो आपको एंटरटेन कर सके। तो इसके लिए हम लोगों ने बहुत सारी तैयारी करी है नए साल पर, और इसी सब के बीच हमारे साथ आज एक मेहमान जुड़ने वाले हैं जो कि आपको एंटरटेन करेंगे, जिनकी आवाज का जादू चलता है। वो अपनी बातों से लोगों को इतना खुश कर देते हैं कि लोग हैरान रह जाते हैं। उनकी बातें ऐसी होती हैं जो लोगों को हैरान कर देती हैं। और हमारे साथ एक ऐसे Mimicry Artist जुड़ेंगे जो कि आपको सिर्फ बॉलीवुड ही नहीं, कुछ राजनेताओं की मिमिक्री भी करके दिखाएंगे, जिसको सुनने के बाद शायद आप अपनी हंसी रोक ना पाएं। तो आपको आज हम एंटरटेन करने के लिए ही मिलवा रहे हैं एक ऐसे शख्स से जिनकी मिमिक्री लोगों की जुबान पर हंसी ले आती है। बहुत बहुत स्वागत है आपका Arpit Saini जी। सबसे पहले हम चाहेंगे कि आप अपने बारे में कुछ हमारे ऑडियंस को परिचय दें।
Thank you. अ, सभी को पहले मेरा नमस्कार है। मैं <clears throat> मेरा नाम Arpit Saini है, मैं अपने Kanpur से हूँ और जैसा कि आप सभी को पता है, आपके प्यार और आशीर्वाद से लगातार कुछ ना कुछ नया करने का प्रयास करता हूँ, ताकि जो हमारी मिमिक्री की कला है, जो एक आवाज़ निकालने की कला है, जो मैं लोगों तक अपनी जन संदेश अपनी आवाज़ के माध्यम से पहुंचाता हूं, जो कि चुनावी माहौल है और जो कई राजनेताओं की आवाज़ भी मैं निकालता हूं, तो इसी के माध्यम से अपनी एक बात मैं चुनावी मुद्दों की बात अपनी आवाज़ों के माध्यम से लोगों तक पहुंचाता हूं, तो लोगों को लगता है कि इससे ज़्यादा सुना जाएगा मेरी आवाज़ों को, तो ये है।
जी, तो सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आप कितनी तरह की आवाज़ें निकाल लेते हैं?
मैं लगभग 150 प्लस वॉइस निकालता हूं। उसमें कई राजनेता हैं, कई बॉलीवुड एक्टर्स हैं, कई जानवर हैं, कई पंछी हैं, कई मोटरसाइकिल्स की आवाज़ है, एरोप्लेन्स की आवाज़ है, तो कई सारी आवाज़ें मैं निकालता हूँ।
जी, तो अर्पित जी, सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि आपकी स्पेशलिटी क्या है, किस इंसान की आवाज़ सबसे बेहतरीन तरीके से निकालते हो जो ऑडियंस को भी पसंद आती है?
मुझे लगता है कि, अ, सबसे बेहतरीन आवाज़ मेरी इस समय अखिलेश यादव जी की आवाज़ जा रही है, पूर्व मुख्यमंत्री हमारे रहे हैं, उनकी आवाज़ बहुत ही डिक्टो जाती है मेरी, मेरा ऐसा मानना है।
जी, तो कुछ सुनाइए जो कि जनता को हमारी खुश कर दे, और कोई ऐसा मतलब कि शब्द या फिर ऐसा कोई वाक्य बताइए जो अखिलेश यादव का काफी पसंद भी किया गया हो।
जी बिल्कुल, जहाँ तक मैं अखिलेश जी की बात करता हूँ, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मैं उनका बहुत ही सम्मान करता हूँ, लेकिन मैं उनकी आवाज़ निकालता हूँ, ये आवाज़ अगर उन तक पहुँचेगी तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो अखिलेश जी का तो एक अंदाज़ है, जैसे कि वो भाषण देते हैं, स्टेज पर होते हैं, तो उनका अंदाज़ बहुत ही अलग होता है, नॉर्मल लाइफ में अलग होता है। तो स्टेज वाला मैं आपको सुनाऊंगा कि चुनावी रैलियों में अभी उन्नाव में हमारे अखिलेश जी आए थे, तो उनका क्या अंदाज़ था। देखिए, सभी को बहुत बहुत नमस्कार करते हैं।
लोग हमसे कहते हैं कि हमारी साइकिल नहीं चलेगी, लेकिन हम उनसे कहना चाहते हैं उन्नाव में जिस तरह से जनसभा ने इतना ये जो भव्य समाज गमा हुआ है इकट्ठा, ये बहुत ही काबिल तारीफ है। लोग हमसे कहते थे कि इतनी बारिश हो रही है, ये समाजवादियों का जन सैलाब नहीं आएगा, लेकिन हम उनको जवाब देना चाहते हैं, इतनी सारी जो ये भीड़ इकट्ठा हुई है, सिर्फ समाजवादियों की भीड़ इकट्ठी हुई, बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं।
जी, अगर बात करें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तो उनके संबोधन भी हम सुनना चाहेंगे।
हाँ अच्छा बिल्कुल, हाँ प्रधानमंत्री जी को बड़ा नमस्कार है। और जहाँ तक मैं बात करता हूँ मोदी जी की, अभी पिछले दिनों मेरे Kanpur में आए थे, उन्होंने मेट्रो का शिलान्यास किया और कई सारी रैलियाँ की और हमारे जो आईआईटी के छात्र हैं उनको भी सम्मानित किया। तो मोदी जी ने एक बात कही हमारे Kanpur के लिए, तो मोदी जी की आवाज़ में मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि मोदी जी ने हमारे Kanpur के लिए क्या बोला। साथियों, Kanpur के लोगों के बारे में बस इतना ही कहूंगा कि कानपुरिया लोगों का जो अंदाज है, कानपुरियों की जो हाजिर जवाबी है, कानपुरियों का जो ये रुतबा है, इसकी तुलना नहीं की जा सकती। आप ठग्गू के लड्डू क्या जाइए, वहां पर क्या लिखा होता है साथियों, ऐसा कोई सगा नहीं, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं। तो ये अंदाज है हमारे मोदी जी का।
अगर कानपुरियों की बात करें तो कानपुरियों के अंदाज भी हम आपके मुंह से सुनना चाहेंगे कि आखिर उनके शब्द पूरी दुनिया में ही फेमस है, तो उनके बारे में भी कुछ सुना दीजिए।
जहां तक Kanpur की बात करता हूं, Kanpur के जो शब्द हैं, उनके शब्द मतलब डिक्शनरी में ढूंढेंगे डिक्शनरी में नहीं मिलेंगे। Kanpur की भाषा है गच गए, लप गए, ऐसी घुस गए, हौके गए, पेले गए, भौकाल, रायता फैला दिया। तो ये हमारे Kanpur में चलता है। तो ये अंदाज है।
अच्छा, Kanpur वाले सबसे ज्यादा कौन से शब्द का प्रयोग करते हैं?
अबे औके जाओगे पेले जाओगे, समझ नहीं आ रहा तुमको भी, समझ रहे पूरे कनपुरिया हैं, बता रहे हैं चाचा आ रहे हैं, अबे मुंह इधर घुमा लो, तुम रिक्शा किराया तुम्हें देना पड़ेगा। तो ये हमारे यहाँ चलता है, ऐसा अंदाज है।
अच्छा, भाभी देवर जब बात करते तो कनपुरिया में कैसे बात करते हैं?
ए बाबूजी, बाबूजी हम तुमसे कह रहे हैं, देखो चुनाव डालना चलना है, मोदी को वोट देना है। हम नहीं देंगे वोट, मोदी को नहीं देंगे, हम तो जाएंगे अखिलेश जी को देंगे। ए बाबूजी हम कमल वाले हैं, हमारे साथ चलो ना, ऐसे अंदाज है, ये अंदाज होता है।
अच्छा, माँ अपने बच्चे को कैसे डांटती है?
नास काटे भाई, बहुत मारेंगे तो सुन नहीं रहो, पापा आने वाले, दस बार का कपड़ा उतार लो छत से, समझ नहीं आ रहा, पापा आएंगे अभी तुमको डंडा लेकर दौड़ाएंगे। तो ये हम लोग क्या मतलब एक अंदाज है, ये कोई मतलब वैसा कोई मुद्दा नहीं है, लोगों को हंसाने के लिए कर रहा हूँ जो भी है।
अच्छा, ये तो माँ बेटे की, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, Kanpur का रोमांस भी बड़ा फेमस है, तो कुछ ऐसा भी बताइए कि मतलब जब लड़की पसंद आती है तो लड़कों का क्या रिएक्शन रहता है?
अच्छा, Kanpur में लड़कियों की बात करते हैं, Kanpur में बहुत फेमस जगह है मोती झील। तो यहाँ पर आप जब भी जाएंगे प्रेमी जोड़ा भी बहुत ही मिलता है, और वहाँ पर अगर बजरंग दल वाले आ जाते हैं तो बहुत तेजी में भागते हैं लोग, समझ रहे हो। हालांकि मैं मैं अपनी एक बात बता दूं, मैं भी पिछले दिनों था वहाँ पर, तो वहाँ पर हमारी जो मेयर है प्रमिला पांडे जी, वो वहाँ पर आई थी। तो वहाँ जैसे ही मैंने मैं अपने एक शूट के लिए गया था, मेरा एक शूट चल रहा था, यूट्यूब का शूट था, तो वहाँ पर प्रमिला पांडे जी आ गए, कहने कि यहाँ सब कैसे लोग हैं, उन्होंने जितने प्रेमी जोड़े थे वहाँ पर इकट्ठा कर लिया। तो हमारे यहाँ जो प्रेमिका प्रेमिका होती है, मतलब रिचार्ज कराने के लिए लौंडों को फांसती हैं। देखो बात जो मतलब साफ है, हम लोग Kanpur के हैं, Kanpur की भाषा में बात करते हैं कि हमारा एक ऐसी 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 बात करता है कि मत पूछ मत पूछ तेरी मोहब्बत में क्या कर रहा हूं मैं, तुझे दिए हुए गिफ्ट का अभी तक ब्याज अदा कर रहा हूं मैं, अब मोहब्बत जताने से तबीयत मेरी डरती है, क्योंकि तू हरदम पैसा पैसा करती है, पैसा पैसा करती है।
वाह, ये तो कुछ ज्यादा इंटरेस्टिंग था।
तो ये
अच्छा, अब लखनऊ की बात करें तो लखनऊ वालों का कैसा अंदाज है, आपको क्या लगता है?
लखनऊ वालों के बारे में बहुत ये कहूँगा, लखनऊ से मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलता है, प्यार मिलता है, बहुत सारा आशीर्वाद। अभी मैं Kanpur के पास है तो हमने बहुत सारे लखनऊ के प्रोग्राम किए हैं, Kanpur के लो, लोगों से ज़्यादा मैंने लखनऊ में प्यार पाया है और आपके साथ आज यहाँ पर हूँ, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
अच्छा, नज़ाकत बहुत देखने को मिलती है यहाँ पे। सुना है कि गालियां भी लोग इज्जत में देते हैं। <laughs> इसमें क्या कहेंगे, कुछ हमारी ऑडियंस को बताना चाहेंगे?
नज़ाकत की बात करें जहाँ पर उर्दू शब्द का, मैं भी हालांकि मुझे उर्दू शब्द नहीं आते हैं, उर्दू की ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन धीरे धीरे आप लोगों से जुड़ूंगा, लखनऊ में भी ज़्यादा आना जाना हो जाएगा तो मैं सीखूंगा।
जी, अब बॉलीवुड सेलेब्स की तरफ चलते हैं तो बॉलीवुड सेलिब्रिटीज में किसकी आवाज़ सबसे बेहतर तरीके से आप निकालते हैं?
बॉलीवुड बेहतरीन में लगभग हमारे बच्चन साहब हो गए और अमरीश पुरी साहब हो गए और कई सारे बॉलीवुड एक्टर हैं मैं जिनकी आवाज़ लाइक करता हूँ। बढ़िया।
ओके, तो अमिताभ बच्चन की आवाज़ में कुछ सुनाइए।
हेलो नमस्कार देवियों सज्जनों, मैं अमिताभ बच्चन। देखिए बहुत बहुत स्वागत है भैया कनपुरियों का। और अब वहां तक मैं अपनी बात करूं, ये हमारा अभिषेक जो है भैया कुछ करता नहीं, हमने कहा नए साल का मौका है, हमारी जय ने भेज दिया हमको बाजार। तो भैया जाइए भैया दद्दू से मिल के आइए, दो बैंगन लेकर आइए, दो गोभी लेकर आइए। तो भैया हम क्या करें भैया, बेरोजगार आदमी हमारा अभिषेक जो बेटा है वाकई बड़ा नालायक इंसान है।
अब सोनाक्षी के पापा की तरफ चलते हैं।
हाँ हाँ हाँ, नए साल की आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो। जली को कहते हैं आग, बुझी को कहते हैं राख, जिस राख से बने बारूद उसे कहते हैं विश्वनाथ, समझे?
अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं और किंग खान की तरफ चलते हैं। Romance king.
<laughs> हे हे नैना नैना नैना, हम्म, मैं आंखें खोलता हूं तो तुम्हें देखता हूं, मैं आंखें बंद करता हूं तो तुम्हें देखना चाहता हूं। हर घड़ी हर लम्हा मेरे नैना सिर्फ मेरी नैना को ढूंढते हैं। इसे इश्क कहूं, पागलपन कहूं या तुम्हारे दिल की धड़कन कहूं, ऐसा।
ओ वाह, अब थोड़ा सा रोमांटिक होता है तो रणवीर सिंह की तरफ चलते हैं और दीपिका से वो कैसे बात करते हैं?
रणवीर सिंह का नहीं, मैं रणबीर कपूर का करता हूँ। रणबीर कपूर करूंगा कि ऐसे बोलते हैं कि ओ हेलो गाइस, हाय मैं रणबीर कपूर यार, लोग मेरी पिक्चर देख के कहते हैं पिक्चर तो फ्लॉप हो गई, लेकिन मैं तुमसे कहना चाहता हूँ डॉली मैं तुमसे प्यार करता हूँ, ऐसा कुछ।
अच्छा, और जब शाहरुख खान पहले शुरू शुरू में हकलाते थे,
हाँ, शाहरुख खान की आवाज़ स्टार्टिंग की आवाज़ है, अभी की आवाज़ अलग है। उनका एक पिक्चर बाजीगर है तो उनका कैसा स्टाइल होता है, अरे मदन चोपड़ा, अरे कितनी बार बोला ये मेरी कुर्सी है, ये मेरे बाप की कुर्सी है और मैं वही अजीब मल्होत्रा हूँ, तो ये अंदाज है।
सलमान खान के बारे में।
अरे अरे पहचाना हमें, हम यहाँ के रॉबिन हुड हैं, चुलबुल पांडे, कमाल करते हो Kanpur वालों। हम यहाँ से बहुत जल्द कुछ नया लेकर आ रहे हैं, तो आप लोग इस वीडियो को देखेंगे और शेयर भी करेंगे, कमाल करते हो।
बिल्कुल शेयर करेंगे। अब आप किसकी आवाज सुनाएंगे जो आपकी
जहाँ, जहाँ तक मैं विलेंस की बात करता हूँ, विलेंस में हमारे प्रकाश राज हो गए और हमारे अमरीश पुरी साहब हो गए। अमरीश पुरी साहब का एक बहुत ही फेमस डायलॉग है, मैं वो इस आपके चैनल पर रख रहा हूँ कि अमरीश पुरी साहब, उनका एक अंदाज है कि <clears throat> अरे भाई माथुर साहब, अरे मैं तो कहता हूं भाई, अरे मैं जब कोई गोरी तितली देखता हूं ना तो हमरे अंदर का कुत्ता भौंकने लगता है और इस रात मैं ब्लैक डॉग पीता हूं। <laughs> तो ये अंदाज है।
मेरे करण अर्जुन आएंगे।
आएंगे मेरे करण अर्जुन आएंगे। अरे माँ मैं आ गया हूँ, अरे मैं भी आऊँ, कमाल करते हो, कमाल करते हो, ऐसा है।
वाह।
तो ये
अच्छा, अब पॉलिटिक्स पे फिर से लौटते हैं। इस टाइम चुनावी माहौल है, पहले खेला होबे हुआ था, अब खदेड़ा होबे हो रहा है, तो खदेड़ा होबे कैसे?
जी जी बिल्कुल। खदेड़ा होवे की बात है, हमारे अखिलेश जी और हमारे मोदी चचा में बात हो रही है। देखो एक मतलब एक फैक्टर भी है, लेकिन सम्मान अपनी जगह है। तो हमारे अखिलेश जी हमारे मोदी से बोलते हैं कि <clears throat> देखिए चाचा जी, हम आपसे कहना चाहते हैं, आप लोग अपना प्रयास कर रहे हैं, हम अपनी पार्टी को जिताने का प्रयास कर रहे हैं। चुनावी मुद्दा अलग है, लेकिन बड़ों का सम्मान करना यह बहुत ही जरूरी है। अगर आपने इसको छोड़ दिया तो आप कोई भी जंग नहीं जीत सकते। तो हमारे अखिलेश जी मोदी जी बोलेंगे कि <clears throat> मेरे प्यारे माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी, और आपके पिता श्री मुलायम सिंह यादव जी, मैं उनको बहुत बहुत नमस्कार करता हूं। चुनावी रैलियों में, चुनावी समागम में आपने मुझे एक दूसरे का विरोध करते देखा है, लेकिन ये नए साल का मौका है और चुनाव भी बहुत करीब है, तो अपनी पार्टियों के लिए हमें कुछ अच्छा करके जाना है। तो ये अंदाज है।
अब हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की तरफ चलते हैं।
जी हाँ, मुख्यमंत्री जी की बात करता हूँ, उनकी मतलब शाह और में काफ़ी फ़र्क आता है। तो मैं अभी पिछले दिनों गोरखपुर गया था, तो गोरखपुर में हालांकि बहुत ही मतलब पास थे, लेकिन उनसे मुलाकात नहीं क्योंकि मेरा प्रोग्राम था, मुझे भी टाइम से पहुंचना था। तो उनका एक अंदाज है। देखिए, जहां तक मैं गोरखपुर की बात करता हूं, गोरखपुर की जनता के विषय में कहना चाहता हूं कि यदि गोरखपुर की जनता ने कोई ऐसा कार्य किया, और जहां तक लोग मेरे नाम बदलने के ऊपर सवाल उठाते हैं, हमारी भारतीय संस्कृति के खिलाफ कोई ऐसा कार्य हुआ तो अपने आला अधिकारियों से कहना चाहता हूं कि मैं उनके उनके पद से निष्कासित कर सकता हूं और साथ में निकालते हुए जय श्री राम का नारा लगवाऊंगा।
आपने योगी जी की मिमिक्री करी, ऐसा ना हो कि आपका नाम भी बदल जाए।
नहीं, मेरा नाम नहीं बदलेगा, मैं Arpit Saini हूं, Arpit Saini रहूंगा। तो ये अंदाज है।
चलिए बढ़िया है, अब आगे बढ़ते हैं। अब आ, किसी अभिनेत्री की तरफ चलते हैं। दीपिका पादुकोण, एक चुटकी सिंदूर, सिंदूर की कीमत।
नहीं, ऐसे नॉर्मल करता हूँ, लेकिन मैं श्रीदेवी के लायक थोड़ी करता हूँ, थोड़ी करिश्मा कपूर की करता हूँ।
नहीं, फिर भी हम आपकी आवाज में सुनना चाहेंगे कि अगर एक चुटकी सिंदूर की कीमत अगर आप बोलते हैं तो किस तरह से बोलेंगे?
अरे ये तो थोड़ा अलग हो जाएगा। <laughs> एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। तो ये ऐसी आवाज है। मैं और अच्छा करिश्मा कपूर की आवाज में निकालता हूँ। ये जैसे उनका एक अंदाज था कि राजा तुम पागल हो, तुम जोकर हो राजा। अरे मैम साहब, <laughs> अरे मैम मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ, टैक्सी ड्राइवर। <laughs> अरे क्या बात है, श्रीदेवी की आवाज करता हूँ। <laughs> मेरा प्यारा प्यारा बलमा। <laughs> तो ये आवाज ऐसे थोड़ी बहुत करता हूँ। और ऐसा
अच्छा, राजनीति में आपको इंटरेस्ट है?
राजनीति में इंटरेस्ट है। हालांकि मैं अभी अपनी मैं मैं एक पहली बात तो बता दूं, मैं जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं मैं उनको बोलना चाहता हूं, मैं एक कॉमेडियन हूं। लोग मुझसे बोलते हैं कि आप यहाँ पे जाते हो, उनके पास जाते हो, समाजवादी में भी जाते हो, भाजपा में जाते हो, लेकिन मैं एक आर्टिस्ट हूँ। मुझे जहाँ बुलाया जाएगा मैं वहाँ जाऊँगा, उनके प्रचार के लिए जाऊँगा। और मुझे राजनीति में इंटरेस्ट है, लेकिन अभी खुल के नहीं आऊँगा, जल्दी खुल के सामने आऊँगा।
तो आपका करियर, मतलब आपको कैसे पता चला कि आपके अंदर ये हिडन टैलेंट है और आपको इसे बाहर निकालना चाहिए?
जी, जहाँ तक मैं अपने हिडन टैलेंट की बात करता हूँ, मेरे मेरे जो दादा थे वो उनके अंदर बहुत ही कला थी, तो लेकिन मेरे जो पापा हैं उन्होंने भी काफ़ी संघर्ष किया है। और लेकिन जो लोकल टैलेंट की बात करते हैं, जहाँ तक जो मेरे निखार टैलेंट हुआ है ये मेरे कुत्ते की आवाज़ की वजह से आया है। सबसे पहले अंदर मुझे मेरे अंदर कुत्ता आया, मैंने कुत्ते की आवाज़ से प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया था। मेरे अंदर चार तरह के कुत्ते भी पाए जाते हैं, उनकी आवाज़ मैं निकालता हूँ, जिसके बाद धीरे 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 करते हुए मैं इतनी सारी आवाज़ों तक पहुँच गया, क्योंकि प्रैक्टिस करने से ही सब कुछ होता है।
अच्छा, हम तो सिर्फ कोयल की आवाज़ निकालने वही बहुत बड़ी बात है, लेकिन आप तो 150 से ज़्यादा आवाज़ें निकालते हैं। आ, अब लालू यादव की तरफ चलते हैं।
हाँ, लालू यादव का स्पेशलिटी बड़ा है कि मोदी जी के विरोध काफ़ी अच्छे से करते हैं, तो लालू यादव का अंदाज है कि आ पगला मोदी मोदी मोदी, अरे मोदी जी, भाइयों बहनों बिजली मिली, बिजली आई, ये विद्यार्थी परिषद का आदमी करता है मोदी मोदी मोदी, अरे मोदी जी आराम से बात करिए वरना यहाँ का नौस फट जाएगा। तो ये <laughs>
अच्छा, केजरीवाल जी,
सब मिले हुए जी, सब मिले हुए हैं। ये मोदी जी की चाल है। ये Kanpur में जो मेट्रो है अखिलेश यादव की थी, लेकिन मोदी जी ने ठप्पा लगाया, ये बहुत गलत बात है।
अगर मनमोहन सिंह जी पे जाएंगे तो आप शांत तो नहीं हो जाएंगे?
देखिए, जहां तक मैं कहना चाहता हूं कि सोनिया गांधी ने जो कहा हमने सिर्फ वही किया। तो ये बात <laughs> ऐसा है।
अच्छा, आ, विपक्ष जिसके ऊपर सबसे ज्यादा निशाना साधता है कौन?
मैं एक आवाज जी,
आ, विपक्ष जिसके ऊपर निशाना साधता है सबसे ज्यादा,
राहुल भैया, पप्पू भैया, राहुल गांधी जी की आवाज़ में निकालता हूँ।
उनका तो पक्ष विपक्ष सबको सभी निशाना साधते हैं, तो अब राहुल गांधी की तरफ भी बढ़ते हैं।
राहुल गांधी का एक बड़ा स्टाइल है उनका, मतलब जब भी आवाज़ को जब स्पीच देंगे तो सबसे पहले अपनी बाहें समेटते हैं, लगता है कि, कि राजनीति के संजय दत्त यही हैं। तो उनका एक अंदाज है कि भैया देखिए भैया, लोग हमें पप्पू कहते हैं, हमें शहजादा कहते हैं, हमें इस बात का कोई गम नहीं है, लेकिन जब अपनी मम्मी से पांच रुपए मांगते हैं तो वो हमें मना कर देती हैं, कहती तुम तो पप्पू हो, तो ये हमें बड़ा बुरा लगता है। तो ये अंदाज है।
अच्छा, सबके अंदाज आपने बता दिया, अब कुछ अपना अंदाज भी बताइए।
हाँ, अपने अंदाज की बात करता हूँ। जहाँ तक मैं नॉर्मली मैं अखिलेश यादव की आवाज़ में ज़्यादा बात करता हूँ कि लोग बोलते हैं कि तुम अखिलेश की तरह लगते भी हो, अखिलेश यादव जी की तरह उनकी चुनावी रैलियों में जाया करो, लेकिन मैं देखिए जहाँ से जो बुलावा आएगा मैं जाऊँगा, ऐसा कुछ है। और जहाँ तक मैं कुत्तों की बात कर रहा था, मैं कुत्ते की आवाज़ निकालता हूँ, ये मेरी स्पेशलिटी है कुत्तों की आवाज़ भी। तो हमारे अंदर चार तरह के कुत्ते हैं। मैं जिस इंटरव्यू में जाता हूँ ये आवाज़ ज़रूर निकालता हूँ, क्योंकि कुत्तों की वजह से मैं आगे बढ़ा हूँ। <laughs> तो ये आवाज़, मोहल्ले का कुत्ता, दूर का कुत्ता, साइकिल के नीचे आ गए, तो ये सब कई आवाज़ निकालता हूँ। सबसे पहले मैं मोहल्ले के कुत्ते की आवाज़ निकालूंगा। हाँ। तो ये हो गया जर्मन शेफर्ड, ओ, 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 साइकिल के नीचे आ गए। तो ये आवाज़ें हैं। और दूर का कुत्ता कैसे बोलता है, दूर के कुत्ते अब जैसे बगल गांव से आवाज़ आती है कि, तो ये आवाज़ है।
सही में आपको भगवान ने एक गिफ्ट दिया है जिसकी तारीफ करनी तो बनती ही है। और अब हम क्रिकेटर्स की तरफ चलते हैं, अगर धोनी की आवाज़ में आप बात करें।
क्रिकेटर्स की आवाज़ में जहाँ तक बात कर रहा हूँ, मैं भी कुछ प्रैक्टिस पे है तो मैं क्रिकेटर्स की आवाज़ पे नहीं आया हूँ। तो फिलहाल अभी मैं पॉलिटिशियन, बॉलीवुड एक्टर्स, अभी कार्टून्स की आवाज़ निकालता हूँ। मैं मोटू पतलू ऑगी इनकी आवाज़ करता हूँ।
ओके, मेरा फेवरेट ऑगी है।
अरे भैया मोटू, इसके पेट में क्या चल रहा है? भैया ये क्या हो रहा है? अरे देखो डॉगी ये आ रहा है। भैया ओए छोटे छोटे मैं बॉडी बिल्डर चिंपल सुन रहा हूँ, अच्छा है। ओए छोटे कौन पेट गया, अच्छा है। तो ऐसे निकालता हूँ।
अच्छा, जब जैक ऑगी को बचाने आता है तब?
ओए छोटे ये क्या हो रहा है? भैया ये लोग मेरा छाता लेके भाग रहे हैं। ओए छोटे मैं रुकते लिए दूसरा छाता लेके आता हूँ। अरे बाप भाई कौन पिट गया? <laughs> है कॉकरोच पार्टी जिंदाबाद। <laughs> तो ये।
अच्छा, जब नोबिता परेशान हो जाता है रोते रोते डोरेमोन को बुलाता है।
हेलो नोबिता, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता कि तुम मेरे पास नहीं आओगे, लेकिन मैं तुमसे बताना चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे बिना बिल्कुल भी कुछ नया नहीं कर सकता। तो ऐसी आवाज़ है।
डोरेमोन।
हाँ ऐसा कुछ करता है, लेकिन मैं ज़्यादा कार्टून्स नहीं देखता हूँ और ये सब चीज़ें।
अच्छा, मेरा फेवरेट वैसे डोरेमोन और ऑगी था। Thank you, आपने ऑगी की आवाज़ तो सुना दी। अब पॉलिटिकल फिर फील्ड पे लौटते हैं और अब बात किसकी करी जाए, चलिए आप बताइए।
देखिए, मैं जहाँ तक मैं पॉलिटिकल में राज, राजनाथ सिंह जी की भी आवाज़ निकालता हूँ तो
अच्छा, तो जब वो संबोधन देते हैं और देश को कोई बड़ी सौगात देते हैं तब किस तरह से संबोधित करते हैं?
तो उनका एक अंदाज़ है कि देखिए, व्यक्तिगत तौर पर जहां तक भारतीय जनता पार्टी की बात है, ना कश्मीर की बात होगी ना उत्तर प्रदेश की बात होगी, सिर्फ उत्तर प्रदेश के विकास के साथ साथ पूरे भारत देश की विकास की बात होगी। और जहां तक मैं गृह मंत्री होने के नाते आप सभी से वादा करता हूं कि पूरे भारत देश में सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का झंडा लहरने वाला है। बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। तो ये ऐसी बात।
अब गृह मंत्री अमित शाह की भी थोड़ी तारीफ हो जाए।
हाँ, अमित शाह जी की आवाज़ अभी हालांकि प्रैक्टिस पे है, लेकिन अगर पब्लिक को पसंद आएगी तो मैं तो बहुत भी प्रयास कर रहा हूँ अमित शाह जी की आवाज़, तो कैसे उनका अंदाज है देखिए। देखिए साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता मोदी जी को फिर से लाने वाले हैं। यदि आपने चाहा तो हम हर शहर हर गांव में जाके भारतीय जनता पार्टी के कमल को खिलाने का काम करेंगे साथियों। तो ये ऐसा ही प्रैक्टिस पे है, लेकिन अभी मेरी तरफ से आ जाएगा लगभग, मुझे ऐसा लगता है।
अच्छा, क्या शोले की प्रैक्टिस है? शोले का जो सबसे फेमस डायलॉग, कितने आदमी थे?
बिल्कुल। हाँ, शोले की बात, शोले का, शोले का करेक्टर सही मेरा मैं बता रहा हूँ। मैंने स्टार्टिंग में, मैं जहाँ तक मैं बात करता हूँ शोले की, तो शोले की स्टार्ट हमारे राजू श्रीवास्तव जो हमारे Kanpur के कॉमेडी किंग हैं, पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। मैंने उनको अपना गुरु भी माना है, मैंने उनको देख के सीखा है। और जहाँ तक ये आवाज़ों की बात करते हैं, मैंने उनको देखा, धीरे धीरे अमिताभ बच्चन साहब मेरे अंदर आए। इसके बाद हमारे वीआईपी दादा हैं, वीआईपी जो आप उनको कॉमेडी सर्कस में देखते हैं, कई सारे लाफ्टर चैलेंज शो में उन्होंने किए हुए हैं। तो मैंने उनको उनके उनसे देखना शुरू किया और यह आवाज़ निकालता हूँ। और जहाँ तक शोले की बात करूँ, शोले के लिए तो हमारे राजू भैया Kanpur के हैं, Kanpur की बहुत फेमस हस्ती है। अभी पिछले दिनों वो Kanpur आए थे, मैं उनसे मिला, बहुत ही मतलब सरल स्वभाव के हैं, बिल्कुल नॉर्मल डाउन टू अर्थ हैं वो।
जी।
मैंने उनको बोला कि मैं आपसे मतलब मैंने आपको गुरु माना, कहते अच्छा करो, अच्छा करते रहो, Kanpur का नाम रोशन करो। तो शोले की बात करते हैं, शोले में जब वीरू हमारा टंकी पर चढ़ता है तो उसका क्या अंदाज होता है, तो वीरू हमारे धर्मेंद्र साहब, कसम जय, मैं तुमसे बताना चाहता हूँ, मेरी शादी बसंती से होने वाली थी, लेकिन उस बुढ़ी मौसी ने बीच में भांजी मार दी। When I dead, police coming, police coming, बुढ़ी going jail and चक्की pushing and pushing and pushing jail. तो ये अंदाज था। और जहां तक मैं अपने गब्बर साहब की बात, अरे ओ चमिया जरा हमको भी दिखा दो चार ठुमके, बहुत कटीली नचनिया अथू। तब अमिताभ बच्चन साहब, अरे तुम वहां दारू पी के चढ़े हो टंकी पर, तुम्हारी धन्नों को लेकर कोई और जा रहा है, आई। <laughs> तो ये अंदाज काफी सारा कॉम्बिनेशन है। और ठाकुर साहब की बात करें, माँ कसम ये जय और वीरू, जय और वीरू तो कहना चाहता हूँ गब्बर मेरा शिकार है, माँ कसम जय और वीरू गब्बर को जिंदा या मुर्दा लेकर आओ। तो ये अंदाज है।
ओके, और अब किसकी बात करी जाए जो ऑडियंस को पसंद आए?
ऑडियंस की बात करता हूँ मैं, जब जहाँ तक मैं अपनी बात करता हूँ, ऑडियंस को बस इतना संदेश देना चाहता हूँ, जितने भी हमारे Kanpur से लोकल टैलेंट है, कई सारे हमारे सिंगर्स हैं, कॉमेडियंस हैं जो लगातार अभी इस फील्ड में नहीं आए हैं, तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ आप मेरे साथ जुड़ के अपने टैलेंट को आगे बढ़ा सकते हैं, जो हमारा Kanpur का लोकल टैलेंट है। मैं जहाँ तक मैं Kanpur के सपोर्ट की बात करूँ, Kanpur में सपोर्ट लोग करते हैं, लेकिन मतलब एक तरह से खुल के नहीं आते हैं। लेकिन मैं जितना भी हमारा लोकल टैलेंट है, आप मुझसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि मैं लगातार इस फील्ड से जुड़ा हूं और लोगों के बीच कुछ नया करने का प्रयास करता हूं। मैं भी बहुत कोई अच्छी जगह से नहीं उठाऊं, मैं भी बिल्कुल नॉर्मल जगह से उठाऊं, लोगों का प्यार और आशीर्वाद मिलता है। तो अगर यदि आपके अंदर कोई भी टैलेंट हो तो उसको बिल्कुल मत छुपाएं, प्रैक्टिस करते रहिए और एक दिन वो मौका आएगा कि जहाँ तक आप अपने मुकाम तक पहुँचेंगे और आपका प्यार मुझे मिल रहा है, और बस यही संदेश देना चाहता हूँ।
जी, अगर राजू श्रीवास्तव की बात करें तो उनका टैलेंट भी हम देखना चाहेंगे।
अच्छा, राजू भैया की बात करते हैं, उनका एक अलग टैलेंट है कि ए पाठक, ए पाठक गजोधर, ए मुन्ना, अरे चारपाई मंगा लो, गुड़ का शरबत मंगा लो। तो राजू भैया का एक बहुत ही फेमस फेमस हुआ था उनका वीडियो कि बेटी की विदाई, बेटी की विदाई उसको मैंने देखा काफ़ी, मैंने उससे कुछ सीखा है। तो बेटी हमारे Kanpur में जो मतलब Kanpur लोकल में Kanpur की बात करते हैं वो, कि बेटी विदा होनी हुई, घर का माहौल एकदम गमगीन है। तो बेटी की माँ, बेटी की माँ लड़के से, अब भैया सब ठीक है, भैया बिटिया लेके जा रहे हो, और कोई परेशानी कोई दिक्कत तो बताओ भैया। तो हमारा तो यहाँ सब ठीक है ठीक है। तो लड़की का जो भाई होता है, लड़की का भाई एकदम गुस्से में आता है, अम्मा सुनो, बहुत लेबल कर चिकट चिकट कर रही हो, समझे, सबकी शादी होगी, मेरे, मे, मे, मेरी शादी नहीं करवा रही हो। नहीं निशा मामा लगे जीजा जी जीजा जी भरे बैठे ऊपर आ जाएंगे, एक लिए दूसरी ढूंढ रहे हैं, समझ रहा हूँ। सब, सबसे कहना चाहता हूँ, पूरे हिंदुस्तान मामा ठेका हमने लिया, जितने हमारे साथ पढ़ते थे सबके चार चार बच्चे हो गए, जिसके घर जाओ मामा जी मामा जी, पूरे हिंदुस्तान मामा ठेका हमने लिया, हमने लिया। तो ये अंदाज है हमारे राजू भैया का। <laughs> इससे मैंने बहुत कुछ सीखा है।
अच्छा, अखिलेश यादव की कॉपी तो बहुत अच्छी करते हैं, अब उनके पापा की बात करें तो क्या पापा जी को छोड़ देंगे आप?
हाँ, पापा जी की बात तो बहुत ही फेमस है, उनको कुछ कहते हैं सुनी में नहीं समझी में नहीं आता है। तो अखिलेश जी की चर्चा हो रही कि चुनावी में रैली है, जो उन्नाव में गए तो अखिलेश भैया बोलेंगे अपने पापा से साइकिल चलाने के लिए, तो पापा जी कहना चाहते हैं हम उन्नाव की जनता का जो प्यार मिला है, समाजवादियों की जो साइकिल है ये बहुत तेजी से चलेगी। तो हमारे इस पर मुलायम सिंह जी बोलेंगे, हम अखिलेश अमर सिंह सुपाल यादव सब हमारी साइकिल की हवा तुम लोग निकालो, हम छू छू करके साइकिल की हवा निकालो, हमारी साइकिल पंचर हुआ और तुम सब लोग घर में बैठ के रोटी बनाओ सब। तो ये उनकी आवाज़ है। <laughs> समझ ही नहीं आता वो कहीं क्या है।
अच्छा, ममता बनर्जी ने बहुत करा था खेला होबे खेला होबे तो खेला होबे।
जी, जी बिल्कुल, जहाँ तक लग रहा है क्योंकि चुनावी माहौल है और जहाँ तक लोग सब पार्टी अपने अपने कार के लोग लगी हैं। ममता बनर्जी की बात करते हैं कि ममता तो दीदी हैं हर जगह की और मायावती जी भी हमारी बुआ है। अच्छा, मैं जहाँ जाता हूँ लोग बोलते हैं मायावती जी ने उनका हाथ थामा था, उस पर भी मैंने एक चुटकुला बनाया था कि हमारे अखिलेश भैया बोलते हैं कि <clears throat> जब उनके पापा ने उनका साथ छोड़ दिया तो बोलते हैं कि हम सभी लोगों से कहना चाहते हैं हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ हमारी बुआ जी हैं जिन्होंने पूरे लखनऊ में जो हाथी चलाने का काम किया है, हम उनका हाथ थाम के साइकिल के साथ साथ हाथी को भी चलाने का काम करेंगे, हम आपसे वादा करते हैं। तो ये
अच्छा, बंगाल चुनाव के वक्त मोदी जी दीदी बहुत प्यार से बोलते थे, दीदी।
हाँ, तो मोदी जी की बात करते हैं, उनका भी अलग अंदाज है। मेरे प्यारे देशवासियों, भारत देश में हमारी दीदी को मैं नवंदन करता हूं और मैं उनको संबोधन करना चाहता हूं। मेरी प्यारी दीदी जी, यदि आपको लगता है कि आपका भाई, पूरे देश का भाई मोदी कुछ ऐसा करेगा ताकि उसके ऊपर आपको भी गर्व होगा और पूरे भारत देश को भी गर्व होगा। तो ये अंदाज है ऐसा।
चलिए, बहुत मजा आया आपके साथ कि आपने इतने कलाकारों की और साथ ही इतने राजनेताओं की आवाज निकाली। हमारे दर्शकों को भी ये कार्यक्रम बहुत पसंद आया होगा। तो आप नए साल पे क्या संदेश देना चाहेंगे, या फिर कोई एक ऐसा जोक जो कि हमारी ऑडियंस को बहुत पसंद आए?
जी, नए साल नए साल की जोक मैं, मैं करता हूँ कि नए साल की बधाई देना चाहता हूँ। पहले बात सभी जितने भी हमारे लोग हमको prime TV news चैनल से देख रहे हैं, ये हमारे लखनऊ का चैनल है, बहुत ही ज़बरदस्त prime TV news चैनल है, आप इसको देख सकते हैं हर जगह। वहाँ से मैं लाइव हूँ, आप सभी के बीच टीवी शूट चल रहा है और बढ़िया एकदम मज़ा आ रही है। और जहाँ तक नए साल की बात करता हूँ, नए साल में कुछ ऐसा करना है कि जो लोग कहते हैं कि कुछ करो, कुछ ऐसा दुनिया बनना चाहे आपके जैसा, तो नए साल में बस इतना ही कहूँगा। और सारे बॉलीवुड स्टार्स जिनकी मैं आवाज़ निकालता हूँ, जितने भी हमारे राजनेता हैं मैं उनकी आवाज़ निकालता हूँ, सभी को मेरा प्रणाम है, सभी को मेरा नमस्कार है, सभी को नए साल की बहुत बहुत बधाई है। और हमारी जितनी भी Kanpur की जनता है, पूरे भारत देश की जनता है, जो जो हमारा ये प्रोग्राम देखे, उनको मैं नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूँ।
तो बहुत बहुत शुक्रिया Arpit Saini जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, और हम आशा करते हैं कि आपको भी हमारा ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। आखिर आपने इतनी अच्छी अच्छी आवाज़ें सुनी हैं और ये एक हिडन टैलेंट होता है, शायद आपके अंदर भी इस तरह का टैलेंट होगा जो आप पहचान नहीं पाए हैं। तो नए साल में अपना टैलेंट पहचानिए और कुछ नया करके दिखाइए। फिलहाल इस कार्यक्रम में इतना ही। नववर्ष की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।